हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को टबाएं लेटिस न्यूज सबसे पहले देखने के लिए इस कद्दर हॉलिवुड में व्यस्थ हो गई है कि अब उन्हें बॉलिवुड में काम करने का समय ही नहीं मिल रहा है बॉलिवुड में प्रियंका चोपणा आखरी बार प्रकार जहा की फिल्म गंगा जल्दों में नजर आई थी इस फिल्म के बाद से प्रियंका को लेकर लगातार इस बात के कयास लगाएं जा रहे हैं कि आखिर वे किस फिल्म को बॉलिवुड में अपनी वापसी को लेकर चुनेंगे लगातार कई फिल्मों के साथ उनकी वापसी को लेकर खबरे आती रही लेकिन यकीन के साथ वे किसी फिल्म से नहीं जुड़ी बताया जा रहा है कि उन्हें किसी फिल्म की स्क्रिप्ट पसंद नहीं आ रही है इसी बीच यह भी खबर आई कि वेह अपनी वापसी अपने प्रडक्शन के बैनर तले बनने वाली फिल्म से करेंगी और इसके लिए स्क्रिप्ट तलाश रही है उनके अभिनरेक बनने वाली उनके बैनर की किसी फिल्म की शुरुआ तो अभी तक नहीं हो सकी अलबता वह अपनी मा के साथ फिल्म निर्मान के क्षेत्र में कूध पड़ी और कई क्षेत्रिये भाशाओं की फिल्मों का निर्मान किया जिसमें उनकी मराठी फिल्म वेंटिलेटर को नाशनल अवार्ड से समानित किया गया प्रियंग का चोपड़ा मराठी के साथ साथ वे भोजपुरी और पंजाबी फिल्म का भी निर्मान कर चुकी है लेकिन यहाँ उनको कोई खास सफलता नहीं मिली एक जमाने की बलिवुड की देशी गरल आज इंटरनेशनल स्टर की स्टार बन चुकी है अर्तराश्ट्रिय मंच पर दिन प्रती दिन उनकी लोकप्रियता बढ़ती ही जा रही है उनकी लोकप्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उनके इंस्ट्राग्राम पर उनके 20 मिलियन फॉलोवर्स हो चुके हैं अपनी परसनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ी तमाम बातों को वे शेयर करती रहती है लेकिन बॉलिवुड में उनके ऐसे बहुत सरे फैंस हैं जो उन्हें बॉलिवुड की फिल्मों में देखना चाहते हैं लेकिन उनके फैंस की यह चाहत का पूरी होगी शायद इसका जवाब खुद प्रियंका चोपड़ा के पास भी है प्रियंका चोपड़ा वे डिमांड बॉलिवुड वाले नहीं पूरी कर पा रहे हैं